दोस्तों क्या आप कंप्यूटर में एक्सपट बनना चाहते हैं? हाँ हाँ मैं कंप्यूटर में एक्सपट बनना चाहता हूँ मुझे मेरे दोस्त कंप्यूटर में बहुत नूब नूब करके चिड़ाते हैं इनको तो इनके दोस्त में बोथ नूब समझते यuating की अनारी समझते हैं अगर आपके दोस्त भी आपको MICHAEL कमपीटर में अनारी समझते तो अब आनारी से खिलारी बनने का वक्त आया है लेकिन आप ऐसे क्या बताने हुलाओ जिसे हम अनारी से खिलाडी बन जाएंगे? बता रहा हूं इस वीडियो में आपको बताने हुलाओ ピूटर थीट्र जीसे जानकर आप अम्पूटर में अनारी से घिलाडी बन जाओगे और एक बोनस टिप्स भताने वाला वीडियो के इंडिंग में तो अगर आप जानने में इंट्रेस्टेट यह एक एरा टिप्स दस और एक बोनस टिक्स तो यह वीडियो एंड तक दिखिए कब मैं सतिष कम्पली टेक्न आप सब का सब काता हुआ लाइज बेगिन टिप्स नम तो मैं क्या करूँगा इस इमेज को सेव करूँगा फिर कोई टेक्स एक्स्टेक्टर में डालूँगा और उसके बाद टेक्स निकालूँगा राइट तो इतनी सारी मेंनत करनी की ज़रौत नहीं है बस आप कीबड पे विंडोज शिप्ट और टी दबा देना विंडोज इस यहां पे आचुका है एक्स्टराइट हो चुका है आप कोई भी इमेज का टेक्स्ट फास्ट ली एक्स्टराइट कर सकते है लेकिन यह विंडोज शिप्टी कब काम करेगा यह भी द्यान से सुनो आपको करना क्या है आपको माइक्रोज़ॉफ स्टोर में जाना है आप आप यहां इस अपे देख सकते हैं और उसके बाद में यहां पे सर्च में आऊँगा और सर्च में इसे पावर saat को स्टार्ट कर दोंका मतलब अल्लेडी इंष्टॉल है तो अभी यह स्टार्ट हो जाएगा अगर आपकी के इस में में इस्टाल नहीं तो आपको पहले सी स करना पड़ेगा स्टार्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पे पावर ट्वाइस के अंदर बहुत सारी चीजे इसमें हमने यह वाला पॉर्शन हमारा देखा है जिसका नाम है टेक्स एक्टेक्टर अगर आप इसके उपर क्लिक करते हो तो इसकी शॉटकट की यहां प तो टीफ संबर 2 में मैं आपको बता हो कि जैसे मैंने टीफ संबर 1 में बताया था कि इंग्लिश टेक्स्ट एक्स्ट करता है पावर टाइस मेंसेज जो टेक्स्ट एक्स्ट एक्स्ट करता है वो अफशन राइट अब आपको हिंदी टेक्स्ट करना है तो उसके लिए क्या क कि यहां से हम फाइल अपलोड करेंगे, जो भी फाइल, जहां पर भी सेव है, यह मेरा ऐसे है, और यह मैं अपलोड कर रहा हूँ, हिंदी दिवस पे, तो यह यहां पर पहले अपलोड करना है, गूगल ड्राइव के उपर, अपलोड करने के बाद वह आपको रिसेंट में यह इस टेक्स्ट ही एक्स्ट होता है, इसलिए मैं यह हिंदी टेक्स्ट एक्स्ट करने के लिए आपको ट्रीक बता रहा हूँ, कि आपकी जो इमेज यह को गूगल ड्राइव पे अपलोड करो, आपका जीमेल अकाउंट तो रहेगा, तो गूगल ड्राइव में यहां पर उसे स्रिभासिया में है, तो वो ट्राइ कर सकते आप गूगल ड्राइव की मदद से, यह थी टिप्स नमबर तू, टिप्स नमबर त्री, स्क्रिंशॉट लेने के लिए आप क्या करते है, जनरली विंडोस प्रिंट स्क्रिं बटन बटन दबाते हैं, तो यहां पर मैं और एक श स्क्रिंट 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 स्क्र शारे option से यह पर चाहते हैं इसके हुपर कुछ मार्क करना है तो redpaint से यह पर आपर इसक अ के मार्क करके दिखा सकते यह highlight करना चाहते है कोई चीज़ तो आप आप हाई-light device कर सकते और यह आप सेव अगर आपने इसे explore नहीं किया है तो अब देखिये मैं बता रहा हूँ राइट जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे ellipses की उपर और यहाँ पर स्टैंडर्ड साइंटिपी ग्राफिक प्रोग्रामर्मर जाओवगे तो प्रोग्रामरों को चाता है जो लोग प्रोग्रामर होते उनको hexadecimal oct उक्योम और बिन यह code जरुरी होते तो वह यहाँ से ले सकते हैं या फिर आप you Bhag हो मता है या पर data calculation के सकते हैं पटा-पट यहां से और date calculation तो है साथ में currency यह दिखिए, currency conversion है, उसके बाद volume, उसके बाद length, weight and mass, temperature ऐसे धेर सारी चीज़े इस calculator के अंदर available है, और उपर से अगर आप यह calculator को top में fix करना चाहते हैं, यह calculator standard, तो यहाप एक option आपको मिलता है, इसमें keep on top, keep on top का मतलब यह होता है कि अगर मैं यहापे कोई भी application स्टार्ट करो, जैसे example ले लो, मैं यहापे drive स्टार्ट कर रहा हो, यह chrome browser स्टार्ट किया, तो भी यह calculator उपर ही रहेगा सभी application के, तो इस तरह से calculator का smart use आपको करना आना चाहिए, तो यह थी tips no.4, tips no.5, किसी भी software को या फिर folder को आप कर सकते हैं, जैसे example ले लो, मैं आपको example बता रहता हो, यह पर day drive में आता हो, और मुझे एक folder है जो daily open कर रहता है, तो मैं इसे shortcut key से start कर सकता हो, मतलब shortcut key से start कर सकता हो, basically कैसे करना है उसके लिए, simple है, इस folder को बढले, select करो, rightly करो, rightly करो, rightly करने के बाद, send to a option मिलेगा, send to option में मिलेगा desktop create shortcut, यह पर desktop पे इसका shortcut बना दो पहले, shortcut बना दिया, चलो, बना दिया, अब क्या करना है, इसको minimize करना है, desktop पे आप देख सकते, यहां सो आप इसे open कर सकते, लेकिन इसके उपर right-click, right-click करने के बाद, इसके properties में जाओ, क्योंकि इसके लिए हमें shortcut key, तो properties में ज क्योंकि Ctrl A B C, Ctrl A Select All के लिए होता है, Ctrl B Bold के लिए असाइनरे है, तो तो मैं तो अप्ला सा आप आफ शुटक्त के लिए हमें, और मैं मैं Ctrl Shift Q करूंगा, तो जैसे मैं Ctrl Shift Q प्रेंच के यहां पे आप देख सकते, Excel Files नाम का यह folder है, यह इसे आप किसी भी software के लिए भी shortcut की assign कर स और रएधा रखकान चाहिए पालेगा miejsce आप मैं और रही हो यह जम मुझे लिए निरा वर्ड कुर मुझे सी आपर पॉतली के आपर करने के लैगा पर रहा है सो सेम यह अपर चैन कर दिखा है इस टॉटकुर्ट क्टरोर्ट की यह कृटर्ट शेंग W जो भी assign करना चाहते हैं, आप यह पे कर सकते हैं, apply कर लो, यह पे apply करने के बाद continue करना पड़ेगा, okay करना पड़ेगा, permissions के लिए, और उसके बाद यह पे control ship P प्रेस करोगे, तो यह पे Microsoft Word स्टार्ट हो जाएगा, इस तरह से, right, तो आप कोई भी software भी shortcut key से start कर सकते हैं, आप बढ़ते हैं अगले tips की तरह, tips no.6, अब किसी भी folder को start करने के लिए, आप shortcut key तो assign कर सकते हैं, साथ में उसे अप quick access में भी add कर सकते हैं, अब quick access क्या होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, पहले आप windows e-press कीजी अपने computer में, यहाँ पे file explorer उपन हो जाता है, यह दिखिए, file explorer अब जैसे आपको example ले लो, यहाँ पर जब भी folder कुछ open करते हो तो यह quick access में आ जाते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, यहाँ पर पिन रहे जो folder में हमेशा access करना चाहता हूँ, तो file explorer में पिन रही यहाँ जिससे क्या होगा, अब quickly उस folder को उस file को access कर सकते हैं, तो इसके लिए अब आपको access करना है, इस folder को आप quickly access कर सकते हैं, विंडोज फ्रेस करो और यहाँ पर click करो, यह folder quickly access हो जाएगा, और इसके अलाव आप इसे start में भी add कर सकते हैं, आपको लगता कि start में, सर्च होने की बाद आजा है, start menu में जैसे program होते हैं, वैसे folder आजा है, तो जैसे work file folder है यह मुझे start में add करना है, तो में right click करूँगा, और simple है, same आपको करना है, नीचे आपको option में लेगा pin to start, जैसे उपर मिल रहा था, pin to quick access, वैसे pin to start पे click कीजिए, और आप यहाँ पर देखिए, क्या नाम था work files, तो आप यहाँ पर work files टाइप करोगे दिए, दिए work files आपको start होनी चाहिए, और बहुत सरी बार ऐसे application रहते हैं, जो unwanted start हो जाते हैं, तो उसे कैसे setup कर सकते हैं, यहाँ पर करना है, सर्च में जाना है, आपको यहाँ पर type करना है, startup apps उपर देखिए, startup apps में ने type किया है, और यहाँ पर आपको list आजाए कि भाई, computer start होने के बाद इतने स applications नहीं चलना चाहिए, background में रहा है यह वैसे तो मैं इसे बंद करके रख सकता हूँ, तो जो applications आपको नहीं चाहिए, वो यहाँ से बंद करके रख सकते हैं, और कोई application, customized application आपको startup में डाला है, तो आप कैसे डालोगे, उसके लिए करना क्या है, start run, simple है, start run, यानि run command open करना ह यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर लिखना आपको sale, यह देखिए, sale colon startup, यह मैंने टाइप किया, sale colon startup, एक folder open हो जाएगा, एक location open होगा, यहाँ पर जो भी file का shortcut, folder का shortcut, या फिर program का shortcut रखोगे, वो program, computer start होती ही, शालू हो जाएगा, या फिर आप किसी song का भी shortcut रख सकते हैं, जैसे example ले लो, मैं desktop पर आता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरा computer restart होती है, या computer जब भी मैं पहली बार start करूँ, तो यह वाला folder open हो जाए, तो मैं यह shortcut करूँगा, यह shortcut करूँगा, और यहाँ पर आके मैं paste करूँगा, तो यह वाला folder जो है, मेरे computer start होते ही start हो जाएगा, याद आप यह पर कोई भी गाना रख सकते है, कुछ भी रख सकते है, गाने का shortcut तायर करो, पुरा गाने रखने की ज़ुरद नहीं, राइट क्लिक करके उसका shortcut तायर करो, यह पर लाकि उस shortcut को cut-paste को दो, तो वो गाना डारेक्ली चालो हो जाएगा, जैसे आप computer start करते है तो, तो माउस pointer लेकिया जाओ, और यहाँ पर माउस का left button प्रेस करके रखो, और बस ऐसे गुमाओ, पीछे जितनी भी फाइल हो, सब minimize हो जाएगी, यह दिखिए, शेक कीजी है, मतलब बस, आपका यह कितना भी छोटा रह रहे तो, बस title बार पर mouse pointer लाना है, आपको यहाँ पर mouse का left बटन होल्ड करके रखना है, और ड्रैक करना है, इस तरह से शेक करना है, तो यह देखिए, पीछे के application face open, यहाँ पर face minimize करना है, यहाँ पर title बार पर mouse pointer, इसे शेक करो, पीछे के application minimize हो जाते है, तो यह चोटी से tips है, इसे भी ज़रूर याद रखना, tips no.9, यह भी बहुत का साइटे जो दिखाना है, वो open करके रखो, उसके बाद Windows Alt और R प्रेस करो, Windows Alt और R प्रेस करने के बाद यहाँ पर देखिए, यह recording चालो हो जाएगा, यह देखिए, मैं स्क्रोल कर रहा हूँ, यह सारी की सारी चीज़े यहाँ पर record हो रही है, याद रखिए, उसके बाद लेकिन यह recording गया कहाँ, आपको इसको लाने के लिए Windows Z प्रेस करना पड़ेगा, Windows Z में यहाँ पर आपको दिखाए देगा, See My Captures, यह दिखाए दे रहा है, See My Captures option, यहाँ पर आपको आपका रिसेंट वीडियो दिखाए देगा, सारे वीडियो एक साथ देखने है आपको, तो उपर यहाँ पर फोल्डर का इकॉन दिया है, यहाँ पर क्लिक करो, उपन फाइल एक्स्प्लोर, और जहाँ पर सारे वीडियो आपके स्टोर है अब तक के, वो सारे के सारे यहाँ आपको दिखाए देगे, फिलाल एक ही रेकॉर्ड है, और यह वीडियो आप किसी को भ अगर आप डेक्स्टॉप स्क्रीन रेकॉर्ड करना चाहते है, आपके कोई भी अप्लिकेशन यहाँ पर उपन नहीं है, तो विंडोज अल्ट और प्रेस करने के बाद यह रेकॉर्डिंग श्राट नहीं होगा, याद रखिए, इसके लिए आप वंडर शेर फिल्म और कि जैसे अपने स्क्रीन रेकॉर्ड कर लिया, लेकिन उसे एडिट करना है, कोई भी विडियो है आपके पास, उसे एडिट करना है, तो आपको अलग सा विडियो एडिटर की जरूरत नहीं है, मतलब बेसिक लेवल के एडिटिंग करनी है, तो आप विंडोज का इन बीड यही रहने देता हूं, और यहां पर आपके समनी विडियो एडिटर उपन हो जाता है, यहां पर आप अप एड बटन पे क्लिक करके आपका जो भी वीडियो है वो यहां पर आड कर सकते। इस एक एडियो एडियो एडिया, और इसे मैं ड्राग एं ड्रॉप करूँगा नी जो आप परचिस का सकते हैं, लाइफ टाइम लगबग 6-7000 में मिल जाता है, but that will be the best software, और इस software को अगर आपको इस्तमाल करना जाना है, तो इसकी लिए डीटेल वीडियो में बनाया, description में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, कि वह यह वीडियो ओडिटर कहसे काम काता है, इसम लेटीपस को में अपको बतादी, तो यह 10 टीपस मैं आपको बतादी, लेकिन वीडियो के शुरुबात मैं बन्हें का था, कि आपको मैं एक बटने या वन्हें लावाला हू, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्या लगा लगा है, तो लाइक शेर और गमेंट कर देना साथ में चैनल पे नए में में मान हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे वीडियो देखने के लिए और अगर आपको मेरा टीचिंग स्टैल पसंद है मैं जो भी बढ़ा रहा आपको समझ में आ रहा है लेकिन अगर आपका टैपिंग स्टैल बिल्कुल नहीं है और आप नूब हो अनाडी हो आप खिलाडी बरना चाहते हो टैपिंग में भी तो आपको टैपिंग स्टोर के जोरुद पड़ेगी टैपिंग स्टीट बढ़ाने के लिए और उसके लिए आप Microsoft Store के ऊपर किरन टैपिंग स्ट्यूटर करके एक टैपिंग स्टोर यह जो सर्च कर सकते है जो कि यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा जब आप Microsoft Store पे किरन typing करके search करोगे तो यह आपको मिलेगा इसे आपको install करना है मैंने install करके रखा है और यह काफी interesting software basically और यह बिलकुल free है आप यहापे देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ इसमें typing lesson मिलता है typing test है kids typing भी है kids typing zone है अलग सा typing practice है typing games भी है अगर आप बोर होगे तो यह games खेल के आपका typing speed बढ़ा सकते हैं और numeric typing भी है तो यह एक software की tips मैंने आपको बताई Microsoft Store विजिट करो यहाँ पे इसे install करो आपके computer में प्रैक्टिस करो और computer में noob से pro बनो तो बस that's it यह थी 11 tips मिलते है अगले वीडियो के अंदर तब तक के लिए अपना खयाल रखिए सीखते रहें सीखाते रहें डिस्क्रिप्शन में मेरे जितने भी चैनल उनकी लिंक दी है वह वी चेक आउड कीज़ें बाइबाए